नमस्कार स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का मेरी यूट्यूब चैनल Micky min में। तो स्टूडेंट, इस वीडियो में मैं आप सभी को BLI 224 का जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है उस वो कवर करवाऊंगा, जिसमें हमारा Block नंबर रहेगा 3 एंड 4। Part 2 है वीडियो का। अगर वीडियो का Part 1 आपने नहीं देखा है, इस, इससे पहले हमने एक और वीडियो डाल दिया है, वो वीडियो भी देख लें ऊपर आई बटन पे क्लिक करके। इस वीडियो में हम सारे टॉपिक जो इम्पोर्टेंट है, जो कि exam में आपके आने के चांसेस है और आते हैं, वो सब मैंने कवर करा रखा है। तो इसमें जो Block है वो 3 है, जिसमें नेटवर्क फंडामेंटल्स हैं, एंड Block 4 है इंटरनेट टूल्स एंड सर्विसेज। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है जो कि exam में रिपीटेड आते हैं वो है नेटवर्क टोपोलॉजी। ये वाले मैंने इससे पहले वाले वीडियो में बता, बता रखा था, क्योंकि सारे जो Block है वो एक दूसरे से कनेक्टेड है, तो ये वाले जो टॉपिक है वो एक दूसरे में भी आपको देखने को मिलते हैं। तो नेटवर्क टोपोलॉजी में जैसे कि जो इम्पोर्टेंट है, जैसे कि star topology, bus topology, tree, mesh topology, full connected topology और भी बहुत सारे टोपोलॉजी है, बट ये कुछ इंपॉर्टेंट टोपोलॉजी मैं आपके लिए लेके आया हूँ। इसके अलावा भी आप चाहें तो पढ़ सकते हैं, बाकी इससे भी आपका काम चल जाएगा। तो इसमें क्या होता है, नेटवर्क का कनेक्शन जो होता है उसकी बात किया गया। जैसे स्टार की बात करूँ तो एक बीच में मेन नेटवर्क होता है, उससे सब नेटवर्क जुड़े हुए होते हैं, तो वो स्टार की तरह होता है। तो ऐसे हो गया। फिर राउटर से क्वेश्चन आता है, ये शॉर्ट नोट में वेरी इंपॉर्टेंट। राउटिंग एल्गोरिदम से क्वेश्चन हमेशा ही आता है।
इसके अलावा आपको IP addressing, IP, IPv4 and IPv6 से क्वेश्चन देखने को मिलेगा। वेब कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल, इसमें HTTP, WAP, LTP, इसमें से भी क्वेश्चन देखने को मिलेगा। क्योंकि इसका थ्योरी हमने ऑलरेडी करवा रखा है, तो इसमें सिर्फ मैं आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक और थोड़ा सा रिलेटेड इसमें से टर्म मैं समझा रहा हूँ, जिससे आपको समझ में आ जाए और आपको रिवीजन हो सके। बेसिकली आपके रिवीजन से रिलेटेड ये वीडियो बना के डाला है हम लोगों ने। तो अगला जो टॉपिक है जिसमें से क्वेश्चन आते हैं आपके बेसिक कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल, जिसमें IP, UDP and TCP। तो आईपी जैसे इंटरनेट प्रोटोकॉल से शॉर्ट नोट आता है, यूज़र डेटाग्राम प्रोटोकॉल से आता है, या ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल। तो internet protocol and transmission control protocol से हमेशा ही क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, तो इसको भी आप स्किप ना करें। अब इसके बाद में जो 5 नंबर वाले टॉपिक है जिससे आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा वो है हमारा file transfer protocol, FTP, file transfer protocol. इसमें मिनी क्वेश्चन आते हैं जो पाँच, जो आपके 5 नंबर वाले जो क्वेश्चन, जो मार्क है उसमें से आपको देखने को मिलेगा। उसके अलावा आपके electronic text messaging, multimedia messaging, messaging से आता है, electronic mail and interactive television, ITV, ITV, तो इससे भी क्वेश्चन आते हैं। उसके अलावा जो वेरी इंपॉर्टेंट है जिसमें ट्रिपल ए सिक्योरिटी, इनमें से देखिए आपको दो क्वेश्चन, दो या तीन आपको टॉपिक हम देखने को ही मिलेगा, तो इसको स्किप ना करें जो अभी मैं बता रहा हूँ। Triple A security, Firewall and prox proxy service, web security, malicious software, virus, spyware, spam, phishing and cookies, ये ये सारे देखने को आपको मिलेगा। Encryption, digital signature, email security. आप यकीन माने इसमें से आपको तीन, चार और पाँच भी आ सकता है इसमें से, और मैक्सिमम आपको छः करना होता है। तो इसमें से दो, तीन या चार भी आपको देखने को मिलेगा अगर आपका लक अच्छा रहा तो। उसके अलावा आपको क्वेश्चन कहाँ से देखने को मिलेगा वो है email and messaging. Email and messaging क्या होती है, इसमें डिफरेंस आ सक आ सकता है, या सिर्फ ईमेल से या सिर्फ मैसेजिंग मैसेजिंग से, पर एक क्वेश्चन इसमें से भी आएगा। मैशअप लैंग्वेज से आएगा, web 2.0 very important, star mark लगाएं इसमें। सर्च इंजन से इसमें से भी आएगा आपको, जो आपके जो ज़्यादा नंबर वाले क्वेश्चन हैं वो सर्च इंजन, जिसमें मैंने ऐसे हेडिंग बना रखा है वो आपके ज़्यादा नंबर वाले क्वेश्चन से हैं। और इसमें आपका आएगा जैसे सर्च इंजन आ गया तो आपके क्या क्या इसमें आएगा, इससे type of search tool and features of search tool, तो ये आपको उसमें सारी चीज़ें मेंशन करनी होंगी। फिर ई पब्लिशिंग क्या होता है, रिसोर्स शेयरिंग क्या होता है, सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी इशू, इसको तो हाल फिलहाल में ही हमने बनाया था, ये जो आपका लास्ट वाला यूनिट ब्लॉग था उससे अभी आज ही हमने दो वीडियो डाला है, तो अगर आपने वो भी नहीं देखा है तो उसको भी देख सकते हैं, जिससे थ्योरी आपका उसमें पूरा क्लियर हो जाएगा, जिसमें मैंने सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी की बात की है, जिसमें आपका रिसोर्स शेयरिंग की बात किया गया है। रिसोर्स शेयरिंग वही लाइब्रेरी में अगर बात करूँ तो लाइब्रेरी के पास इतनी फ़ंड नहीं होती कि हर बुकों को वो रख सके या हर फाइल को या हर हर मतलब यूज़र के नीड को फुलफ़िल कर सके, तो वो रिसोर्स शेयरिंग के द्वारा अपने यूज़र के नीड को फुलफ़िल करते हैं। तो इसमें आ जाता है ई पब्लिकेशन, वही हो गया, जितनी भी पब्लिके पब्लिकेशन होती है वो हार्ड कॉपी में ना होके वो सॉफ्ट कॉपी में होती है। और ई ईमेल तो आपको पता ही है, मैसेजिंग भी पता होगा आपको, web two point zero very important, इसको तो स्टार मार्क लगाया। सर्च इंजन से भी क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, तो इसको भी रख ले। और ये वाला जो मैंने बताया इसको तो आपने स्टार मार्क क्या आपको इसको करना ही करना है, ये ट्रिपल ए सिक्योरिटी से लेके आपको ईमेल सिक्योरिटी तक ये पूरा ही करना है। इलेक्ट्रॉनिक मेल भी कर लेना आप लोग, और फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल।
तो I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा कौन कौन से टॉपिक आपको कवर करवाने हैं और जितने भी टॉपिक इंपॉर्टेंट है इसमें मैंने सारी बातें बता दी है और आपको समझ में आ गया होगा। और मैंने जो जो टॉपिक है उसको थोड़े थोड़े एक्सप्लेनेशन के साथ भी बताया है। बाकी अगर आप थ्योरी देखना चाहते हैं तो थ्योरी के वीडियो भी अपलोड है, आप वो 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 वीडियो भी देख सकते हैं। हम, हमने उसका जो प्लेलिस्ट है उसका भी हमने लिंक डाल रखा है, ऊपर आई बटन पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। और हमारा जो व्हाट्सअप चैनल का जो ग्रुप है या फिर हमारा जो टेलीग्राम का है उसको अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसका लिंक भी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप वहां से जाके ज्वाइन कर सकते हैं। तो मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, और ऑल द बेस्ट आपके एग्ज़ाम के लिए। और प्लीज़ करके आप लोग आके फीडबैक ज़रूर दिया करें, इससे हमें काफ़ी अच्छा लगता है कि हमें पढ़-, हमारे पढ़ाए हुए से आप लोगों को फ़ायदा हो रहा है। तो एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, हम इतना एफर्ट करते हैं तो आप भी थोड़ा सा एफर्ट करके बस अपना फीडबैक दे दिया करें। तो इसी इसी नोट पे आपको बाय करते हुए मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।